स्वागत है सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि हमने आप सभी को पिछले वीडियो में बताया था कि जो भी आंगनबाड़ी सेविकाएं पोषण ट्रैकर ऐप में लॉगिन कर रही हैं तो उनका लॉगिन नहीं हो पा रहा है, या जिनका लॉगिन भी है तो उनका कोई भी वर्क ढंग से नहीं हो पा रहा है। तो इसके लिए हमने कहा था कि विभाग की ओर से कोई नया अपडेट लाया जाए ताकि आंगनबाड़ी सेविकाओं की जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो सके। तो फाइनली विभाग की ओर से इस प्रॉब्लम को ठीक कर दिया गया है, जैसा कि मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा लॉगिन करके और वर्क करके। तो आप सभी को मैं बता दूं कि ये देखिए, ये कोई 11.5 का अपडेट अभी नहीं आया है। तो जब 11.5 का नया अपडेट आएगा तो इसमें कोई नया बदलाव किया जा सकता है। फाइनली अभी के लिए आपको क्या करना है, ये जो पोषण ट्रैकर ऐप है वो अब आसानी से खुलने लगा है। तो आपको क्या करना है, पोषण ट्रैकर ऐप पे अपना मोबाइल नंबर और एम पिन डाल के लॉगिन कर लेना है। तो चलिए मैं आपको लॉगिन करके दिखाऊंगा कि लॉगिन हो रहा है या नहीं। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा हमेशा की तरह कि आप सभी को वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक ज़्यादा से ज़्यादा करें। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि वो भी अपने पोषण ट्रैकर ऐप में लॉगिन करके अपना जो डेली वर्क है वो कंप्लीट कर पाएँ। तो देखिए आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर डाल लेना है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि हमने यहाँ पे मोबाइल नंबर और एम पिन डाल लिया है। डालने के बाद यहाँ पे जो लॉगिन करे का ऑप्शन देख रहे हैं इस पे आपको टच कर देना है। आप जैसे ही टच करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि फाइनली आज से जो है कि आपका पोषण ट्रैकर ऐप खुलने लगा है। और आपको यहाँ पे मैं सभी लाभार्थियों की कैटेगरी को भी दिखा देता हूँ। जैसे कि बेनिफिशरी वाले कैटेगरी पे आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि अभी सर्वर की प्रॉब्लम पूरी तरीके से ठीक नहीं हो पाई है। जैसा कि अगला जो अपडेट आएगा जिसमें कि आपको ये भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। तो यहाँ पे थोड़ा सा वक्त लग रहा है, लेकिन आपका जो लाभार्थियों का लिस्ट है वो जल्द ही ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। देखिए यहाँ पे सभी लाभार्थियों की जो सूची है वो यहाँ पे दिखाने लगी है। तो इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं कि आपका जो पोषण ट्रैकर ऐप है फिर से पहले जैसा काम करने लगा है। यहाँ पे देख सकते हैं जो होम विजिट का शेड्यूल है उसको भी हम लोग ओपन करते हैं। तो जैसे ही ओपन करते हैं तो यहाँ पे सभी लाभार्थियों की कैटेगरी यहाँ पे देखने को मिल जा रही है, यानी कि पहले जैसा ही अब ये पोषण ट्रैकर ऐप काम करने लगा है। तो इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं कि आपका जो पोषण ट्रैकर ऐप है वो खुलने लगा है। तो देखिए अभी 11.5 का अपडेट आना बाकी है। जब 11.5 का अपडेट आ जाएगा तो आपको जो ये परेशानियां हो रही थी वो नहीं होगी। तो उम्मीद है कि आज के इस वीडियो से आपको अच्छी जानकारी मिली होगी। वीडियो आप सभी को पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। तो आप सभी का हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।